जय हिंद साथियों, मैं दिवाकर अजीत आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार ABC COMPETITIVE CLASSES पर सारण। प्यारे मित्रों, आज हम लोग जानेंगे आज के इस वीडियो में कि रेलवे ग्रुप डी से संबंधित नई अपडेट क्या आई है, इसके बारे में पूरे विस्तार से चर्चा करेंगे। आप सभी से फिर से मैं आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग अभी तक चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को दबा देंगे, जिससे कि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तथा वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर देंगे एवं वीडियो को एक लाइक जरूर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में दोस्तों हम लोग जानेंगे कि रेलवे ग्रुप डी के द्वारा क्या नई अपडेट दी गई है। तो दोस्तों सबसे पहले बता दूं कि रेलवे ग्रुप डी जो है आपका अप्रैल से जो है जून के बीच में एग्ज़ाम लेने वाला था, लेकिन ध्यान रखेंगे कि कोरोना काल में जो है आरआरबी एनटीपीसी, ठीक है, आरआरबी एनटीपीसी का जो है सिक्स्थ फेज का एग्ज़ाम होने वाला था, वो भी अब लटक गया है। तो इस पर जो है रेलवे ग्रुप डी ने अपना बयान दिया कि आरआरबी एनटीपीसी का जो है ये पीटी का एग्ज़ाम था, पीटी एग्ज़ाम हो जाने के बाद ही इसका, इसका एग्ज़ाम जो है अब कंडक्ट कराया जाएगा। सिक्स्थ फेज का एग्ज़ाम अभी बाकी है। तो कोरोना जो है का जो संक्रमण जो है जो ठीक ठाक हो जाता है तो आपका आरआरबी एनटीपीसी का जो है फेज का एग्ज़ाम होगा, सिक्स फेज, सिक्स फेज तक का हो चुका है, लेकिन इसके मेंस से पहले ग्रुप डी का एग्ज़ाम हो जाएगा, यानी कि सेवन फेज पहले एनटीपीसी का होगा और उसके बाद जो है रेलवे ग्रुप डी का होने वाला है। इसमें ध्यान रखें कुल जो है एक लाख तीन हज़ार के आसपास पोस्ट है और इसमें जो है इसकी तीन गुना रिजल्ट दी जाएगी, लगभग तीन लाख नौ हज़ार, तीन लाख दस हज़ार विद्यार्थियों का इसमें चयन होने वाला है। और इसके बाद आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और फिजिकल के कट ऑफ के आधार पर, सॉरी रिटर्न कट ऑफ के आधार पर आपका इसमें मेरिट बनेगा। इसमें जो है ध्यान रखेंगे दोस्तों one by third negative marking भी होता है, one by third negative marking होता है। तो चलिए आज हम लोग देख लेते हैं कि किस बोर्ड में जो है कितने फॉर्म अभी तक यानी कि भरे जा चुके थे और कितने वहाँ पे सीटें हैं और कितना वहाँ पे कट ऑफ जाने का अनुमान है, कौन सा जोन आपका डेंजर जोन साबित होने वाला है और कौन सा जोन जो है आपके लिए सेफ जोन होगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि एन आर नॉर्थ रेलवे जो कि कहाँ है, दिल्ली में है, और यहाँ पर जो है कुल फॉर्म भरा जा चुका है दो लाख साठ हज़ार उसके बाद जो है यानी कि इतना फॉर्म भरा जा चुका है और यहाँ पे सीट है तेरह हज़ार एक सौ तिरपन, ठीक है। तो तेरह हज़ार एक सौ तिरपन सीट है, तो लगभग यहाँ आपकी फाइट जो होने वाली है एक सौ चौवालीस, एक सीट पर एक सौ चौवालीस विद्यार्थी जो है इस पर फाइट करेंगे, ठीक है। अगला जो है ई आर ईस्टर्न रेलवे यानी कोलकाता, ईस्टर्न रेलवे कोलकाता, तो यहाँ पर जो है आपकी कुल फॉर्म भरी जा चुकी है एक लाख सोलह हज़ार चौहत्तर और सीटों की संख्या देखें तो सीटों की संख्या भी ठीक ठाक है दस हज़ार आठ सौ तिहत्तर। तो यहाँ आपकी जो है एक सीट के लिए एक सौ सात विद्यार्थी फाइट करने वाले हैं, ठीक है। अगला जो है आपका डब्ल्यू आर यानी कि वेस्टर्न रेलवे मुंबई, यहाँ आपकी सीटों की संख्या जो है दस हज़ार सात सौ चौंतीस है और भरा जा चुका है नौ लाख बानवे हज़ार नौ सौ अस्सी, ठीक है। और यहाँ पर आपका देखें तो एक सीट के लिए बानवे स्टूडेंट फाइट करने वाले हैं। यहाँ पर आगे देखते हैं एस आर यानी कि साउदर्न रेलवे चेन्नई, ठीक है। तो साउदर्न रेलवे चेन्नई यहाँ पर आपकी पोस्ट की बात करें तो नौ हज़ार पाँच सौ उनासी पोस्ट है और नौ लाख चार हज़ार पाँच सौ बानवे विद्यार्थियों ने इसमें अप्लाई किया है। यहाँ आपकी जो है कंपटीशन 94 होने वाली है, यानी एक सीट पर जो है 94 कैंडिडेट जो है फाइट कर सकते हैं। वही आगे देखते हैं सी आर यानी सेंट्रल रेलवे, ये भी मुंबई है और तो मुंबई में जो है यहाँ पे सीटों की संख्या तिरानवे सौ पैंतालीस है और यहाँ विद्यार्थियों की संख्या नौ लाख पाँच नौ हज़ार पाँच सौ बारह है। यहाँ लगभग देखें तो फाइट जो है एक सीट के लिए 97 आपका होने वाला है, ठीक। अगला देखते हैं S C R south central railway, जो कि यहाँ पर सीटों की संख्या भी ठीक है तिरानवे सौ अट्ठाईस और नौ लाख उनचास हज़ार विद्यार्थी जो है सात सौ छप्पन विद्यार्थी यहाँ अप्लाई किए हैं। यहाँ आपका कंपटीशन लेवल एक सौ एक, ठीक है। और दूसरा जो है आपका एस डब्ल्यू आर यानी कि साउथ वेस्टर्न रेलवे हुबली, यहाँ भी सीटों की संख्या ठीक है इकहत्तर सौ सड़सठ, जो कि और यहाँ पर फाइट जो आपका होने वाला है एक सीट के लिए नाइन्टी फोर यहाँ अप्लाई किए हैं विद्यार्थी जो है छः लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ अट्ठाईस। अगला देखते हैं, अगला जो है कि आपका अगला देखते हैं नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे, ठीक है, एन एफ आर, जो कि गुवाहाटी में है। यहाँ पर आपकी जो सीटों की संख्या जो है अट्ठाईस सौ चौरानवे और यहाँ पर सॉरी जो है बच्चे शामिल हुए हैं तीन लाख चौवन हज़ार दो सौ सतासी। यहाँ आपकी फाइट जो है एक सीट पर एक सौ बाईस विद्यार्थी करेंगे, ठीक है। और अगला जो है E C R East Coast Railway Bhubaneswar, यहाँ भी सीटों की संख्या ठीक ठाक है तीन लाख उन्नीस हज़ार दो सौ अठारह यहाँ विद्यार्थी यहाँ पर फॉर्म डाल चुके हैं और पच्चीस सौ पचपन सीट है। यहाँ भी देखें तो आपकी कंपटीशन ज़्यादा हार्ड नहीं है, एक सौ चौबीस विद्यार्थी पर सीट, ठीक है। और अगला जो है S E R South East Railway Bilaspur, यहाँ जो है आपकी सीटों की संख्या ग्यारह सौ चौंसठ है और यहाँ अप्लाई किए हैं विद्यार्थी दो लाख अठहत्तर हज़ार छः सौ पंद्रह। यहाँ सीटों यहाँ देखते हैं तो ये आपका डेंजर जोन साबित होने वाला है। यहाँ पर एक सीट के लिए एक सौ सड़सठ विद्यार्थी ने अप्लाई कर चुका है। चलिए देखते हैं अगला जो है, अगला कौन सा बोर्ड है और कितने विद्यार्थी। ये अगला बोर्ड देखते हैं। अगला बोर्ड जो है एन डब्ल्यू आर यानी नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे जबलपुर, जहां पर जो है सीटों की संख्या है पाँच हज़ार दो सौ उनचास। यहाँ विद्यार्थी अप्लाई है, किए हैं नौ लाख तिरपन हज़ार सात सौ सड़सठ। यहाँ जो है आपका एक सौ इक्यासी पर सीट जो है एक सौ इक्यासी विद्यार्थी फाइट करेंगे। अगला जो है एस ई आर यानी साउथ ईस्टर्न रेलवे कोलकाता, यहाँ पर जो सीटों की संख्या जो है उनचास सौ चौदह है और अप्लाई किए हैं चार लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ अड़तीस बच्चे। यहाँ जो है लगभग पर सीट सौ विद्यार्थी फाइट करने वाले हैं। अगला जो है नॉर्थ सेंट्रल रेलवे इलाहाबाद, ठीक है, ये जो है आपका एन सी आर है, ठीक है, नॉर्थ सेंट्रल रेलवे इलाहाबाद, यहाँ सीटों की संख्या सैंतालीस सौ तीस और यहाँ पर बच्चे अप्लाई किए हैं आपका इक्यानवे नौ लाख अट्ठारह हज़ार तीन सौ बयालीस। यहाँ पर जो है पर सीट जो है एक सौ चौरानवे विद्यार्थी मतलब फाइट करेंगे। तो ये आपका सबसे अधिक यहाँ पे फाइट होने वाला है, ये आपका समझिए तो डेंजर जोन है। अगला है W C R West Central Railway Jabalpur, यहाँ जो है सीटों की संख्या जो है चार हज़ार उन्नीस है, विद्यार्थी हैं पाँच लाख इकतीस हज़ार छः सौ अड़सठ। यहाँ यानी कि एक सौ बत्तीस विद्यार्थी यहाँ पर सीट फाइट है। अगला जो है North railway, north northern railway Gorakhpur यानी उत्तर पूर्वी रेलवे जो है गोरखपुर है, इसमें जो है सीटों की संख्या चार हज़ार दो है। अप्लाइकेबल स्टूडेंट जो है six lakhs twenty four thousand eight hundred forty nine. यहाँ देख लेते हैं फाइट की बात करें तो यहाँ जो फाइट होने वाली है पर सीट एक सौ छप्पन विद्यार्थी। अगला जो है E C R east central railway Hajipur, यहाँ जो है सन पाँच लाख छिहत्तर हज़ार तीन सौ अस्सी विद्यार्थियों ने अप्लाई किया है और सीटों की संख्या देखें तो पैंतीस सौ बासठ। तो दोस्तों ये थे आपके और कितने सीट्स थे। अब देख लेते हैं कौन सा जोन जो है आपका डेंजर जोन साबित होने वाला है। तो सबसे बड़ा जो है आपका इलाहाबाद, इलाहाबाद जो है आपका डेंजर जोन होने वाला है। अगला जो है बिलासपुर जोन, ठीक है, उसका पटना जोन भी आपका डेंजर जोन में आने वाला है इस बार। और आपका जो है जयपुर, जयपुर भी आपका डेंजर जोन है। ये चार जोन डेंजर जोन में है। जिन विद्यार्थी ने भरा है, आप लोग जिन विद्यार्थियों ने इन चारों बोर्ड में है, आप लोग कड़ी से कड़ी मेहनत करें, क्योंकि आप लोगों की कंपटीशन यानी फाइट काफ़ी ज़्यादा बेहतर होने वाली है। और देख लेते हैं सबसे कम जो है किसका कट ऑफ यानी कितना सबसे कम फॉर्म यानी 92 विद्यार्थी सीधा आधा हो गया है। वेस्टर्न रेलवे मुंबई, यानी दोनों जो मुंबई में भरे हैं उनको थोड़ा कम भी मेहनत करेंगे तो वो उनका जॉब लग सकते हैं। वेस्टर्न रेलवे मुंबई और जो है आपका ईस्टर्न रेलवे दोनों मुंबई, <coughs> ठीक है, एक चर्च गेट वाला है। और दूसरा जो है आपका हुबली, हुबली में भी आपका फाइट कम होने वाला है, इसमें भी जो है 94 विद्यार्थी ही है। तीसरा जो है आपका कोलकाता साउथ ईस्टर्न रेलवे कोलकाता, ठीक है। और चौथा की बात करें तो चौथी जो है आपकी हो जाएगी west central railway Jabalpur, Jabalpur या ईस्ट सेंट्रल रेलवे कोलकाता। ये चार पांच जोन जो है यहाँ पर आपकी कट ऑफ काफ़ी कम जाएगी। बाकी जो है इलाहाबाद, पटना, ठीक है, बिलासपुर और आपका देख लेते हैं हाजीपुर, यानी पटना हाजीपुर दोनों एक ही है, प्लस में आपका जो है जयपुर, इन सभी का कट ऑफ जो है काफ़ी ज़्यादा जाएगा। दोस्तों आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।